पुलीस पर दबाव है? क्यों पुलीस लगातार इस मामले को कमजोर कर रही है? दिल्ली पुलीस पर दबाव क्या है? वो इस पोस्टर में आपको साथ दिखेगा. क्या ये सच है या नहीं कि पांच अपराधी जिन्हों ने उस अपराध को अंजाम दिया 12 किलो मीटर तक बेटी को घसीटा उन पांचों में एक आरोपी का नाम मनोज मित्तल है. कौन है मनोज मित्तल? ये मनोज मित्तल भाजपा का मंगोल पुरी वार्ड नमबर 42 का सह सयोजक है. भाजपा के दबाव में दिल्ली पुलीस भाजपा के इस नेता को बचाने के लिए मामले को लगातार कमजोर करने की कोशिश कर रही है. ये हमारा सीधा आरोप है. एक लड़की जिसका नाम निधी है दिल्ली पुलीस मीडिया के सामने अचानक उस लड़की को वारदात के तीन दिन के बाद लाती और ब्यान दिलवाती है ब्यान से साफ समझ आता है कि दिल्ली पुलीस अपनी छवी को बचाने के लिए बादपा के नेता को बचाने के लिए निधी को आगे करके इस तरह के ब्यान दिलवा रही है कि पूरी तरह से मृत पीड़िता का चरित्र हनन हो रहा है सवाल जो अपराध हुआ उस पे नहीं अपराधियों पर नहीं मृतक पीड़िता पर उठाए जा रहे हैं परिवार जन बोले हमें नहीं पता कौन है ये निधी जिसे दिल्ली पुलीस का सबके सामने लाकर सीधा सीधा पीड़िता का चरित्र हनन कर रही है ग्लोबल टुडेए खबर जो करे असर